प्रजापतिकुमार और आज में लेकर गया हूं मल्टिपल च्वाइस को सियन फ्रम दिल्ली सल्तनत पच्चास मुल्टिपल च्वाइस को सियन और जो कि बिहार दरोगा मैंस के और बिहार अससी मैंस के जम के लिए बहुत इंपोर्टेंट है तो बनेर यह मारे साथ और लगाते हैं यह पच्चास मुल्टिपल च्वाइस को सियन एक्जाम आज नकल तो होगा ही लेकिन हमें एक्जाउन की त्यारी कंचिन्यू रखनी है तो चलिए स्टार्ट करते हैं गुलाम बंस का संस्थापक कौन था कु वास्तविक संस्थापक कौन तक कुतुबदीन एवक इलतुतमीश बलबन रज्या तो दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक इलतुतमीश को माना जाता है संस्थापक कौन वास्तविक तो इलतुतमीश Q3. अपनी सक्ति को समय कित करने के बाद बलवन ने भव्य उपादी धारन की कौन से उपादी धारन की? तूती ए हिंद, कैसर ए हिंद, जिल्ले इलाही, दीन ए इलाही तो आपको बता दो कि बलवन ने वो भव्य उपादी धारन की ती इसका नाम है जिल्ले इलाही आंसर होगा C इल्टुतमीस द्वारा बनवाया गया अतार किन का दरवाजा जो कि अकवर के बुलंद दरवाजे का प्रिर्णा सुरूत बना इस्तीत है वो कहाँ पर इस्तीत है दिल्ली में, अजमेर में, लाहर में, नागवर या जोधपूर में तो वो इस्तीत है नागवर या जोधपूर में किसने 40 तुर्की सर्दारों को ले करके तुर्कान एचहलगान या 40 दलका गठन किया कुतुबदीन एवक इल्टुतमीस बलवन रजिया तो मैं बता दो कि 40 तुर्की सर्दारों को लेकर तुर्कान एचहलगान या 40 दलका गठन इल्टुतमीस ने किया था यह 40 सर्दारों का एक ग्रूप होता था जो कि हमेशा इल्टुतमीस के साथ रहता था वहाने कर चलिए कि बोडिगार्ड की तरह रहता था पॉस्ये नमर् six निम्लखित मेंसे कौन राजदरवार में बलवन का स्वर्प्रमुक प्रतिध्वन्दी था इमांउदीन रिहान किसूल खाँ जफर खाँ इलतुतमीश तो इमामुद्दीन रिहान जो है वह राज दर्वार में बलबन का सरवपरमुख प्रतिद्वन्दी था नेक्ट निमलिखित में से किसने चहल गाउनी चली सादल का पुर्णता सफाया कर दिया किसके राजकाल में लखनवती बंगाल की राजधानी में तूर्गिल खाकुआ बिद्रो और दमन हुआ तो किसके काल में हुआ ये तुतमीस, बलबन, अलाव दिन खिल जी इन में से कोई ने तो यहां पर तुर्गिल खा का बिद्रो और दमन हुआ या बलबन के सासन काल में हुआ तो अंसर होगा बलबन ने बित्विवाग दिवान ए विजारत से अलग कर एक प्रितक संस्था के रूप में सेन विवाग दिवान ए आरिज अर्ज के स्थापना की जिसका उद्देश था अंत्रिक विद्रो का दमन करना मंगोल आकरमनों को रोकना ए और भी दोनों दी ना ही एक और ना ही भी दूसरा तो अंसर होगा इसमें दोनों इन्होंने अंत्रिक विद्रो का दमन करने के लिए भी किया था और मंगोला कर्मन को रोकने के लिए भी नुने, आरज अरज, दिवान ए, आरज या अरज के स्थापना किया था, next, किसने दर्वार में सिजदा घुठनों पर बैठ कर सीस नवाना, एवं पावोस कर सीस नवाना, एवं पावोस पाव को चुनना की परिपाटी चलाई, तो यह किस ने चलाई थी? इलतुतमीस, बलबन, अलावदिन खलजी, मुहम्मद बिन तुगलग, तो यह प्रथा जो है बलबन ने चलाया था नेक्ष्ट देखें, बलबन ने अपने को कुलीन साबित करने के लिए साहनाव मेवरनित किस परसित तुर्की युद्धा का वनसज होने का दवा क्या था? अफर, श्याब, अमीर, हजमा, टैमूर, इनमें से कोई नहीं तो इनमें से टैमूर के वनसका होने का दवा क्या था तो सानावे वर्नेट पर्चित गरंथ तुर्की युद्धा का वंसर जोने का यह तो यह तैमूर अंसर वशी वह अत्यंत गंभीर मुद्रा में दरवार में बेटता था दरवार में वह न तो खुद हसता था और नहीं किसी को हसी मजाक का फालतो बात करने की जाधा देता था यह किस संबंदित यहीं तो नेक्स्ट देखते हैं क्योषिन नमर निम्लकित में से किसने केलूगड़ी कि लोग खड़ी के राजमहल में अपना राज़ी विसे क्या और उसे अपनी राजधानी बनाया बलवन जलाल उद्दीन फिरोज खिल जी अलाउद दिन खिल जी फिरोज सार्तुग लग तो यहाँ पर इंसका अंसर होगा जलाल उद्दीन खिल जलाल उद्दीन फिरोज खिल जी ने केलूगरी केलूगड़ी के राजमहल में अपना राज़ी विसे क्या और उसे अपनी राजधानी बनाया नेक्स्ट जललोद दिन फिरोज खेलजी के सासनकाल में घटी घटनाए थी कड़ी कड़ा मनिक पूर के सुबेदार मलिक का पूर का बिद्रो दिल्ली के एक दर्वेशी सीधी मौला का सरियंत उलुक के नत्युत में बंगालों का मुसल्मान बनना नव मसल्मान एवम उनके दर्वा दिल्ली के बहार मुगल पुरा नमक बस्ती बसानों पर युक्त में से सभी आई डोन नो इसका क्या आंसर होगा नमर बंदर दक्षिन भारत पर पर्थम मुसलिम आकरमन देव गिरी के सासक या दबराम चंद्र पर किया गया आकरमन किसके समय में हुआ था जलाल अद्दिन फिरोज खिल जी अलाउदिन खिल जी मुहम्मद बिन खिल जी इलतुतमिश तो यह आकरमन जो वा था मुहम्मद बिन खिल जी के सासनकाल में हुआ नेक्स्ट अलाउदिन खिल जी का मूर नाम था अबु रहांई, इ्मामद दीन रहांई, अलिग गूर साफप, इन में से कोई नहीं तो अलाउदिन खिल जी का मूर नाम था अले गूर सास्प यह जो C नमर है यह और अले गूर साथ, लावदिन खिल्जी के सेनापतियों के नत्रित में बाद में रख्षिन भारत की विजय का नत्रित क्या मलिक पूर मालिक खान उलुक खान नस्रत्चा तो इसका उनसर होगा ए मालिक काफूर मालिक काफुर को 1000 दिनारी कहा गया क्योंकि उसे 1000 दिनार में खरीदा गया था वह 1000 सेनिकों का परदावन था उसके पास 1000 गावों का वास्तविक स्वामित्त प्राप था इन में से कोई नहीं तो इसमें होगा कुश्चन ए उसे 1000 दिनार में खरीदा गया था इसलिए उसे 1000 दि पुर्के नित्रित्म में दक्षिन भारत अभियान 307 इस्वी से 312 इस्वी तक क्या गया इस अभियान में पराजित राजियों का करम क्या था इस राजियों में पराजित राजियों का करम पले देवगिरी था उसके बाद वरंगल उसके बाद होसेल उसके बाद मदुरा तो ये तीन पहला ही आता है फाला अप्शन होगा देवगीरी वरंगल होईसल और मदुरा अलावदिन खिल जी ने कहा कि वह सासक कुछ किस सासक को छे महिने तक राजधाने दिल्ली में रखा रायराना राजाओं का राजा की उपाधि थी और गुजरात का नवसारी जीला उसकी राज में समिल करवा दिये तो ये सासक देवगीरी के सासक रामचंद्र को तो कौन सा होगा इसका अप्शन होगा यह जी तो कौन था देवगीरी के सासक रामचंद्र को तो दक्षिन अव्यान के क्रव में किसने मलिक काफूर को विश्व पर्शित को हिनूर हिरा परदान किया गया मलिक काफूर नहीं हिरा सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी को भेट कर दिया रामचंद्र परताप रुद्र किसने कहा था मैं ऐसे आदेश देता हूं जो राज के लिए हितकर है मैं यह नहीं जानता कि सरियत में इसकी इजाज़त है या नहीं तो यह क्या था अलाउद्दीन खिल जी मुहम्मद बिन तुगलग बलवन इल्दुतमिस तो यह अलाउद्दीन खिल जी इसका अंसर होगा अलाउद्दीन खिल जी ने किसके कहने पर सिकंदर महान के समान विश्व विजय की योजना को त्याग दिया अलाउद्दीन तो इसका आंसर होगा अलाउद्दीन अलाउद्दीन मुल्क के कहने पर उन्होंने सिकंदर महान के समान विश्व विजय की योजना का त्याग कर दिया किसने चार अध्यादेश फोर्ट ओडिनेंस जपती गुप्त चर पर नाले का गठन किया दिल्ली में मद निशेद अमीरों के मेल मिला पर पावंद लगाए बलबन अलाउद्दीन खल जी इस तुतमीश मुहमद बिन तुगलक तो अंसर होगा अलाउद्दीन खेल जी किस सुल्तान ने एक नया मंत्रा ले दिवान ए रियासत वहें जो मंत्रा ले के स्थापना की अलाउद्दीन खल जी मुहमद बिन तुगलक गयासुदिन तुगलक खिरोज तुगलक तो इसका अंसर होगा अलाउद्दीन खेल जी नेक्स्ट किसने सैनिसासन के छेतर में दाग घोरी पर दाग अत्वाचिन लगाना एवं हूलिया सैनिक के पाचान का पचलन किया बलवन अलाउद्दीन खल जी इलतुत में सिकंदर लोती यह इंपोर्टेंट कुश्यन नाइस का अंसर होगा अलाउद्दीन खेल जी घोरों का ब्रांडिंग मतलब दाग वाले पर्था इनहों नहीं शुरू कि थी नेक्स्ट किस सुल्तान ने सैनिकों को भुदावां के अस्थान पर नगद वितन देने के पर्था चलाई अलाउद्दीन खेल जी बलबन इस तुत्मिष महमेद मिंतु लग तो वह अलाउद्दीन खेल जी याजीन आमने सेना को नगद वितन देना प्रहाण किया नेक्स्ट यक अस्पा एक घोरावला सनिंक, दो अस्पा, दो घोरावला सनिंक पर्था का प्रारम किया इसने अलावत्दीन खिल जी कि राजस्य परणाले का सुधार में संभन्द में कौन सातन सभी है भूमी अनुदानों की शमापती किया उसने एक सही है, मुकदमों, खेतों, खुतों और चोदरियों, मोरलेंड की सब्दों में समस्त वर्ग के विशा सदिकार को समापती, यह दिवाने मुस्तकराज के स्थापना, यह भी से, विश्वा के अदार पर भूमी की पेमा इसकर, स अकल, उत्पात का पचास परतिसत खराज, निरदारत के यह भी से, चार जकात, जजिया, खुष्म, गनिमा की नहीं दर निरदारत के यह भी से, तो यह एक दू तिन चार सही है, तो अंसर भी 29 का, भी होगा एक दू तिन चार, सराय अदल निम्लिकित में से किसका बजार थ तो सर ए अदल जो था, यह वस्त्र एवं अन्यवस्तुओं का बजार था, दिल्ली स्थित सिरी किला, सिरी फूट हजार, सतून, राजमहल, हजार खंबोवाला, राजमहल के निर्मान का सरे किसे जाता है, बलबन, जलालवद्दीन, फिरोज खिल जी, अलावद्दीन, खिल जी को, नेक्स्ट किसने रस्म एमियान बीच का रास्तावत तरीक ए अदाल, एल दाल, सुल्तान तरीका नाम सी, राजस्य सुदार की वेवारिक निती अपनाए, गया सुद्दीन, तुगलक, मुहमद बिन, तुगलक, अलावद्दीन, खिल जी, घ्रोज तुगलक, तो यह गया सुद्दीन, तुगलक, निया निती अपनाए, अंसर होगा ए, कौन से सुल्तान की मिर्तिव, अफगान पूर, तुगलक आबाद में, लकडी से बने स्वागत भवन की गिरने से हुई, अलावद्दीन, खिल जी, गया सुद्दीन, तुगलक, मुहमद बिन, तुगलक तो गया सुद्दीन, तुगलक की मिर्तिव, लकडी के भवन गिरने से हो गया था, नहर निर्मान करने वाला दिल्ली का पर्थम सुल्तान कौन था, गया सुद्दीन, तुगलक, फिरोज, तुगलक, मुहमद बिन, तुगलक, बलबन, तो नहर निर्मान करने वाला दिल्ली का पर्थम सासक गया सुद्दीन तुगलक था कि सुल्तान बनने के पूर्व किसका नाम जाउना खां था गया सुद्दीन तुगलक मुहमद बिन तुगलक रोज तुगलक बलवन तो मुहमद बिन तुगलक का नाम जो था सुल्तान बनने से पहले इसका नाम था जाउना खां किसने सासक बनने के उपलक्ष में अपना अबूल मुजाहिद रखा गया सुद्दीन तुगलक, मुहम्मद बिन तुगलक, फिरोज तुगलक, इन में से कोई नहीं इसका आंसर होगा मुहम्मद बिन तुगलक मुहम्मद बिन तुगलक ने सासक बनने के उपलक्ष में अपना नम अबूल मुजाहिद रखा मेरा सारा राज विमार पर गया है यदि मैं एक अस्थान पर व्रवस्था अस्थापीत करता हूँ तो दूसरे अस्थान पर गरवरी उत्पन हो जाती है यदि मैं दूसरे स्थान पर ठीक करता हूँ तो तीसरे स्थान पर हल चल होने लगती है या उक्ति किसकी है अलाव दिन खिल जी मुहम्मद बिन तुगलक या सुदिन तुगलक फिरोज तुगलक या उक्ति जो है मुहम्मद बिन तुगलक का है क्योंकि उसने बहुत सारे सुधार करना चाहा पर लेकिन वो हमेशा ही अंसक्सेस्फूल ही रहे इसलिए उन्होंने इसा कहा तो अंसर इसका होगा बी मुहम्मद बिन तुगलक नेक्स्ट किसके राजिकाल में सदा अमीरों का विद्रो हुआ जिसकी चरम परिनिती 1347 में बहमनी राजी के स्थापना हुई तो गया सुधीन तुगलक, मुहम्मद बिन तुगलक, फिरोज तुगलक, इनमें से कोई नहीं तो अंसर होगा मुहम्मद बिन तुगलक मुहम्मद इन तूबल के सासन में अमीरों का विद्रोह और बह्मनी राजी के मुहम्मद इन तूगलक की में ऑधक्ताबार में लाहोर में नहीं थेह तबता एक जगा किस सुल्तान ने 24 कस्ट दायक्राओं के अस्थान पर केवल चार कर लगाए गया सुदिन तुगलक मुहम्मद बिन तुगलक फिरोज सा तुगलक इनमें से कोई नहीं तु है तो अंसर होगा फिरोज सा तुगलक किस सुल्तान ने अपनी आत्मकता फत्वूत ए फिरोज साही लिखी किस सुल्तान ने हासिल ए सर्व, हक ए सर्व सिचाई कर नमक एक नया कार लगा फिरोज तुगलक गया सुद्दीन खल जी मुहम्मद बिन तुगलक अलाव दिन खिल जी तो यह किसने लगाया था कि शिचाइकर तो यह लगाया था कि फिरोज तुगलक ने तो अंसर होगा एए नेक्स्ट फिरोज तुगलक द्वारा स्थापित दार उलसफा क्या था एक दान साला था एक खेराती अस्पताल था एक पुस्तकाल था तिर्थ यात्रों के लिए तिगरी था दार उलसफा जो था एक खेराती अस्पताल था आजो कि फिरोज सात्तुग लख ने इसके स्थापना किया था किस ने भूमि मापने का पेमाना गज ए सिकंदरी का परचलान किया सिकंदर लोदी, सिकंदर सासूर, सिकंदर महान इन में से कोई ने तो सिकंदर लोदी ने गज ए सिकंदरी का परचलान किया किस मुश्लिम सासक के सिक्कों पर देवी लक्षमी क्या किरती बनी है मुहम्मद गोरी, अलावदिन खल जी, अकबर, इन में से कोई नहीं तो इसका अंसर होगा मुहम्मद गोरी मुहम्मद गोरी के सिक्कों पर लक्षमी देवी का किरती बना होता था रज्या बेगम को सत्ता चूत करने में किसका हाथ था तुरकाओं का अफगानों का मंगोलों का अर्वों का तो रज्या बेगम को सत्ता चूत करने में तुरकाओं का हाथ था अंसर होगा इसका ए दिल्ली के किस सुल्तान ने ब्रह्मनों पर भी जज्या लगया था बलवन ने फिरोज तुगलक ने, अलावदिन खिल जी ने, मुहमद बिन तुगलक ने, दिल्ली के की सुल्तान ने ब्रहमनों पर जजिया कर लगाया था, तो लगाया था ये, फिरोज तुगलक ने, फिरोज तुगलक ने, ब्रहमनों पर जजिया कर लगाया था, चंगेज खान का मूल नाम था खासूल खान एशू गई तुमें चीन ओंग दी तो चंगेज खान का मूल नाम था तेमू चीन अलावत्दीन खिलजी की मिर्तियों के बाद दिल्ली के स्यासन पर कौन बेठा अलाव दिन खेलजी की मिर्तियों के बाद गयासुदिन तुगलक, नसरुदीन द्वलत खा, खिजर खा अलाव दिन खेलजी के बाद दिल्ली की सियासन पर नसरुद्दीन बेटा नेक्स्ट कोशिटन निम्न में से किस सहर में मदर्सा होजफास इस्तित है? मतुरा आगरा दिल्ली इलहाबाद तो मदर्सा होज खास यह जो है यह दिल्ली में इस्तित है तो यह रहा कंप्लीट 50 mcq जो की दिल्ली सलंतनत से मैंने मैंने सेट किया था आई होप आप लोगों को पसंद आया होगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो इस तरह के मल्टिपल च्रेस कुश्चन में लाते रहता हूं और हमारे चैनल को विजिट करें हमने वहां पर सारे दिल्ली सलंत के चैप्टर कंप्लीट के हैं गुल हेलो फ्रेंड्स एजुकेशन च्यूब में आप सभी का स्वागत है मैं वह प्रजापति कुमार और आजम करेंगे मुगल काल से 130 पलस वन लाइनर कोस्टिन जो की बहुत इंपोटन कोस्टिन है और यह कम समय में आप 130 कोस्टिन कर पाएंगे और इसको जान देने से जाने स से पहले आप इसको करके जाएं बहुत उपयोगी कोस्टिन है तो लगाते हैं यह 130 वन लाइनर कोस्टिन मुगल वन्स का संस्थापक कौन था तो मुगल वन्स का संस्थापक बावर था 1526 इस्वी में बावर ने किस वन्स के सासक को प्रास्थ कर मुगल समराज की नीव डाली तो लोधी वन्स को प्रास्थ करके बावर ने मुगल वन्स की नीव डाली पौनिपत का पर्थम यूद कब वा था? तो पौनिपत का पर्थम यूद 21 अपरेल 1526 स्वी कोवा था भारत में ground trunk road बनवाई गई थी किसके द्वारा बनवाई गई थी? तो सेड़ सा सूरी ने ground trunk road बनवाया था next गुजरात बिजय की याद गार में अकवर ने किसका निर्मान करवाया था? गुजरात बिजय की याद में अकवर ने भुलन दरवाजे का निर्मान किया था आइने अकवरी एक महान एतिहासिक करिती किसके द्वारा लखी गई थी पॉनि पत्त की दूसरी लगाई 1556 में अकवर और हेमो के बीच हुआ था दीन ए इलाही नमक नया धर्म किसके द्वारा सुरू क्या गया था तो दीन ए इलाही एक नया धर्म जो कि अकबर ने चलाया था प्रसिद मुस्लिम सासक चांद बीवी जिसने बरार को अकबर को सोबा किस राज से संबंदित था तो वह अहमद नगर राज से संबंदित था मुगल प्रसासन ववस्था में मनस्बदारी परनाली को किस ने प्रारम किया अपने काल के महान संगितग की तौन सेन किसके दरवार में थे मुगल काल के जो थे महान संगितग अकवर के दरवार में थे कौन तौन सेन मुगल काल की राज भासा कौन सी थी मुगल काल की राज भासा फार सी थी सती पर्था की भर्थशना करने वाला मुगल समराब था तो सती पर्था का विरोध अकवर ने भी किया था किस युद्ध से भारत में मुगल स्राज की नीप परी तो पानी पत का पर्थम यूद से मुगल सासक का नीप परा मुगल चित्रकारी ने किसके सासनकाल में प्राकास्था चर्मोत कर स्प्राप्त किया तो मुगल चित्रकारी ने जहांगीर के सासनकाल में प्राकास्था चर्मोत कर स्प्राप्त किया किस ने अकवर की जीवन गथा लिखी तो अबूल फजल ने अकवर की जीवन गथा लिखी है नेक्स्ट किस मुगल सासक ने भारत की वनस्पतियां और प्राणी जगत रीत्वों और फलाओं का विसद विबरन अपनी दैनिंदनी डायरी में किया तो बाबर ने ये वर्नन किया है सेरसा की महानता का धियोतक क्या है तो सेरसा की महानता का धियोतक है प्रसासनिक शुधार हुमायू नमा किस ने लिखा था तो हुमायू नमा गुल बदन बेगम ने लिखा था अकवर के सासन में महा भारत का फार्सी भासा में अनुबात क्या गया था वह किस नाम से जाना जाता है तो फार्सी भासा में महा भारत का अनुबात क्या गया था जिसको रजमा नम के नाम से जाना जाता है फार्सी में किस मुगल समरात ने सयद भाईयों को हराया तो मुहम्मद सा ने सयद बंदुओं को हराया कौन अंतिम मुगल समरार था तो पहादूर सा द्वीतिय जो था अंतिम मुगल समरार था अकबर के सासनकाल में भू राजस्य सुधारों के लिए कौन उत्तर दाई था तो भू राजस्व सुधारों के लिए टोडर मल उत्तरदाई था अकवर द्वारा बनवाए गे उपासन भवन या पूजागरी का क्या नाम था तो पूजागरी या उपासन भवन का नाम इबादत खाना था तो प्रसिद संगितक तांसेन और बैजू भाबरा किसके सासनकाल में सुभिख्याद थे तो तांसेन और बैजू भाबरा अकवर के सासनकाल में सुभिख्याद थे रामचरित मौनस के लेखक तुलसी दास किसके सासनकाल से संबंदित थे तो तुलसी दास भी अकवर के सासन के समकालें थे बावर मूल रूप से काँ का सा सकता तो बावल मूल रूप से फरगना का सा सकता किसने मुगल समराज की राजधानी आगरासे दिल्ली अस्थांतरित की तो साजहों ने अपनी राजधानी आगरासिर दिल्ली अस्थांत रित की अकबर की वावस्था में उसका संड़क्षक कौन था तो अकबर 13 साल की उम्र में ही गद्धी पर बेट जाता है तो उसका संड़क्षक बैरम खा था किस अस्थां पर नादिर्षा ने चराई नहीं की थी तो नादिर्षा ने कन्योज पर चराई नहीं किया था इसने ऐसे बाग बगी चे जिसमें बाता पौनी हो कि निर्मौन की परमपरा की शुरुवात की थी तो बाबर ने ऐसे बागभगी चे जिस में बाता पधानी होक निर्मन की प्रम्परा के सुरुवात किया राजा बिरवल क्युपादी किसे दी गई? तो राजा बिरवल क्युपादी महेश दास को दी गई औरंग जेव ने ज्यादा भवनों का निर्मोन नहीं करवाया क्योंकि उसे अपने सासन काल में निरंतर युद्ध करना पड़ा तो वह युद्ध में व्यास्त राजिस के कारणों ने भवनों का निर्मोन नहीं करवा पाया किस मुगल सासक को दो बार राज्य विसेख हुआ तो औरंग जेव ने दो बार अपना राज्य विसेख करवाया था ग्राण ट्रंक सरक जोडती है तो ग्राण ट्रंक सरक जोडती है कलकत्ता से अमरिच सर वर्स 1526 इस्वी में लड़ी गई पानीपत की पहली लड़ाई में बावर से कौन पराजित हुआ था तो पानीपत की पहली लड़ाई 1526 में पराजित हुआ था इब्राहिम लोदी शेर सा सूरी का मकवरा का इस्तित तो शेर सा सूरी का मकवरा सा साराम में इस्तित अकवर का राज जे भी से का वा था तो अकवर का राज भी से काला नावर में हुआ था इंपोटेंट सभी कुछ गुरु अर्जुन देव समकालें थे तो गुरु अर्जुन देव जो समकालें थे जहांगीर के समकालें थे किस राजपूत वंस ने अकबर के सामने समर्पन नहीं क्या था तो सिसोधिया वंस ने अकबर के सामने समर्पन नहीं क्या था किस मुगल सासक को आलमगीर कहा जाता था तो औरंग जेब को आलमगीर कहा जाता था मारा समराथ अकबर द्वारा किसको जरी कलम क्युपादी से अलंकृत क्या गया था तो मुहम्मद हुसाइन को जरी कलम क्युपादी से अलंकृत क्या गया था बावर ने पहली बार पश्चिम से कहां से होकर भारत में परवेश क्या था तो भारत में परवेश पंजाब से होकर परवेश क्या था बावर ने हल्दी घाटी का युद्ध कव लड़ा गया तो 1576 इस्वी में हल्दी घाटी का युद्ध अकबर और राना प्रताप सिंग के बीच हुआ था भाई जी किसके दरवार में रहा है भाई जी तो अकबर के दरवार में रहा है किसके समय में मलिक मुहम्मद जैसी ने पद्मावत की रचना की तो सेरसा के सासनकाल में मुहम्मद जैसी ने पद्मावत की रचना की किसने चवसा की लड़ाई चवसा यहां पर चीसा ने ओगर चवसा की लड़ाई 1549 सिस्वी में हुमावत को पराजित क्या था तो सेरसा ने हुमावत को पराजित क्या था चवसा की लड़ाई में 1549 सिस्वी में हुमायों का मकवरा कहा इस्थित है तो हुमायों का मकवरा दिल्ली में इस्थित है किस मुगल सासक ने दो बार सासन किया तो हुमायों ने दो बार सासन किया भारत में बिबी का मकवरा इस्थित है तो भारत में बिबी का मकवरा इस्थित है और अंगाबाद में पते पूर्सिकडी स्थीत लालपत्थर से निर्मित शेक्सलिम चिस्ति के मकवरे का किस्ने संग्मरमर का कर वया था तो जहांगीर ने किस मुगल सासक को पहले आगरा में दफना गया बाद में उसकी एक अफगान विद्वासब को काबूल ले गई और वहीं एक बाग में दफनाया गया तो इस चीह कहुंता है बावर था किस युद्ध को जीतने के बाद सेर्षा ने दिल्ली में अफगान सत्ता की अस्थापना बिल्स आगरा सहर में बनवाई था किस मुगल सा बादसा ने जाजिया नमक कर पुनह लगाया था तो अरंग जेब ने जजिया नमक कर पुनह लगाया था अकबर के सासनकाल में अलम गुजार नमक अधिकारे का कारित था तो अलम गुजार अधिकारे का क्या करे था तो भूमी राजस्व का मुल्यंकन और संग्रे करना यह कान था अज कल एक जाओं में यह से जुरे बहुत कोश्यना आते हैं कि मुगलकाल में किस अधिकारे का किस नाम से जाना जाता था तो आलंग गुजार्द युथा भूराजस्वदिकारी था सिवाजी ने मुगलों को किस संदी के द्वारा किलों को हस्तानंतरित किया तो पुरंदर किस संदी के द्वारा किलों को हस्तानंतरित किया किस वर्ष वैसाखी के दिन 13 अप्रेल को गुरू गोविंद सिंग ने खालसा पंत की नीव रखी थी तो 1699 में गुरू गोविंद सिंग ने खालसा पंत की अस्थापना ग्यादा। कौन सा मुगल बादसा पहले तो अंग्रेज की कैदी रहा और बाद में जीवन परियंत मराथाओं का पैंसन भागी रहा तो वा था सा आलम दुईतिये दक्षीन में किस के सासन में मुगल समराज तमिल राज जी छेत्र तक फैला तो औरंग जेव के सासन काल में मुगल समराज तमिल छेत्र तक फैला मुगल काल में किस बंदरगा को बाबुल मक्का द्वारा का जाता था तो सूरत तो मुगल काल में किस बंदरगा को तो सूरत के बंदरगा को बावुल मक्का का जाता था बारत के इतियास के संदर्म में अब्दूल हामिद लाहौरी कौन था अब्दूल हामिद लाहौरी साव जहां के सासन का एक राजकिय इतिहास कार था किस मुगल बादसा के मिर्त्यू दीन पना पुस्तकाले की सीरियों से गिरने के कानवी तो सीरियों से पुस्तकाले की सीरियों से गिर कर हुमायू की मौत वाता किस मुगल बादसा के दुर्भागे पर व्यंग करते हुए लेनपूल ने लिखा है वह जीवन भर ठोकरे खाता रहा और ठोकर खाकर ने उसके जीवन कंत हुआ तो यह हुमाईू है नहीं जीवन भर ठोकर खाते रहा और ठोकर खाकर सीरी से गीर कर इसकी मोत हो गई तो इसलिए कहा गया कि ठोकर खाकर ही इसकी मोत हो गई मुगल प्रशासन में मुहतसीव था लोग आच्रन अधिकारे तो मुगल प्रशासन में मदद ए मास इंगित करता है बिद्वानों को दी जाने वाली राजश्व अनूदत भूमी दास्तान ए आमीर हमजा का चितरंकन किसके द्वारा क्या गया तो दास्तान ए आमीर हमजा का चितरंकन अब दूश्शमत के द्वारा क्या गया किस सुल्तान ने पहले हजरत एयाला के उपादी अपनाई और बाद में सुल्तान की तो सेड सा सूरी ने पहले हजरत एयाला के उपादी अपनाई बाद में सुल्तान की किस मुगल बादसा को वजीर गजाव दिन ने दिल्ली में दाखिल नहीं होने दिया तो सा आलम दूइतिये ने मुगलबाद सा वजीर गाजिल दिन को दिल्ली में दाखिल नहीं उने दिया मसनवी जो बाबर द्वारा मुस्लिम कानून के नियमों का संग्रा है तो क्या है मुबाईन उसको क्याते हैं मुबाइन मर्स नभी जो बाबर द्वारा मुस्लिम करोनों के नियमों का संग्रे है तो अंग्रेज औरंग जेब द्वारा चलाएगे जिहाद का अर्थ है दार उल इसलाम दिल्ली के लाल किले का निर्मान किशने करवाय था तो साहा जहां ने 21 इतियासकार ने साहां के सासनकाल को मुगलकाल का स्वर्ण युग कहा है तो एल स्रिवास्तव ने साहां के सासनकाल को मुगलकला का स्वर्ण काल कहा है क्योंकि ने मोती मजी जमा मजी ताजमा लित्यादी बनवाए पटना को प्रांतियराज धानी बनाया था मयूर्शियासन तक्त एताउस पर बेटने वला अंतिम मुगल बादसा कौन था तो मुहम्मद शारंगिला मयूर्शियासन पर बेटने वला अंतिम सा सकता किसमें हिंद तथा इराणी वस्तु का लाका स्वर पर्थम समन्वे देखने को मिलता है तो सेर्षा के मकवरे में स्वर्थियासन को उसके पिता हसन खवन एक जाकीर के प्रबंधक के रूप में नियूक्त किया था वजजागिर था वजजागिर DOU reliably था सासारा में पानिपत्त के युद्ध में बावर की जीत का मुख्य कारण क्या था तो पानिपत्त की जीत में बावर की मुख्य कारण था सैन्ने कुसलता जबती परनाली किसकी उपज थी तो जबती परनाली सेर सा की उपज थी जबावित का संबंद किस से था जबावित का संबंद राज त्हाज कानून से और मुंगल सासकों के बीच जगरे की जर क्या था तो कंधार कंधार इसे प्रॉइन समुक्रिक होगरे का जरदार मुंताज माहल का असली नाम क्या था अर्जू किस मुगल बादसा को जिन्दा पीर कहा जाता था तो औरंग जेव को जिन्दा पीर कहा जाता था अकबर द्वारा बनाई गई कौन सी मारत का नक्सा बुद्ध बिहार की तरह है तो पंच महल का नक्सा जो है बुद्ध बिहार की तरह है next अंतिम मुगल बादसा बहादूर साजफर था उसके पिता का नाम था अकबर शाह दूइतिये अंतिम मुगल बादसा था बाहदूर साजफर उसके विता का नम था अकबर साधुई किये अकबर ने स्वर परतंबे वाहिक संबंद राजपुतों के जिस ग्रीन से स्थापित किया था वा था कछवाहों से किस मुगल बादसा ने अपनी आत्मकता पारसी में लिखी तो जहांगीर ने अपनी आत्मकता तुझुक ए जहांगीरी पारसी में लिखा मुगलों ने नवरोज नवरोज का अतिहार लिया किस से लिया तो यह अतिहार पार्शी से लिया कौन सा मकवरा दूतिय ताज महल का लाता है तो राविया उद्दव रावनी का मकवरा दूतिय ताज महल का मकवरा का लाता है किस बादशा के अंतरगत मुगल से ना में सरवादिक हिंदू से ना पती थे तो औरंग जेव बादशा के साचनकाल में सबसे अधिक हिंदू से ना पती थे तो किस इतिहासकार ने अकबर द्वारा प्रतिपादी दीन ए इलाही धर्म के स्थापना क्या था तो इस दिन एलाई धर्म के स्था अपना कबर ने क्या था तो किस इतिहासकार ने अकबर द्वारा प्रति पादि दिन एलाई एक धर्म कहा तो अबूर फजल अन्वार ए सुहली ग्रंद किसका अनुवाद है अन्वार ए सुहली पंच तंत्र का अनुवाद है धर्मत का यूद अप्रेल 1659 में किन के बीच लडा गया तो औरंग जेव और दारा सिको के बीच लडा गया 1558 में जहांगिर के दर्वार में पक्षियों का सबसे बरा चित्रकार था कौन था तो पक्षियों का सबसे बरा चित्रकार जहांगिर के दर्वार में मनसूर था किसने मुगल काल में एतिहासिक विबरन लिखा तो गुल बदन बेगम ने एतिहासिक विबरन लिखा तो गुल बदन बेगम पुत्री थी तो बावर की बेटी थी मुगल प्रसासन में जीले को किस नाम से जाना जाता था तो जीले को सरकार के नाम से जाना जाता था किस सिख गुरु की मिर्तिव के लिए औरंग जिव जिम्मेदार है तो औरंग जिव जो है तेग गुरु तेग बहादूर की हत्या करने क्या जिम्मेदार औरंग जिव है औरंग जिव ने गुरु तेग बहादूर की हत्या करवा दे थी भारत के मुगल सासक बनने पर जहिरुद्दीन मुहम्मद ने क्या नाम रखा तो भारत के मुगल सासक बनने पर जहिरुद्दीन मुहम्मद ने बावर नाम रखा अकवर के काल में महा भारत का फार्शी अनुबाद जिसके निर्देशन में क्या गया हुआ फैजी दिल्ली की परसिद जमा मस्जिद का निर्मान किस ने क्या तो जिल्ली का परसिद जमा मस्जिद साजाओं के द्वारा निर्मान क्या गया किस मुसल्मान बिद्वान का हिंदी साहित के लिए सबसे महत्वपुर्ण योगदान है तो अब्दूर्रहीम खाना खान का बहुत योगदान है हिंदी साहित के लिए अकबर द्वारा बनाएगे स्रेश्टम इमारत पाई जाती है फतेपूर सिकरी में अकबर द्वारा स्रिष्टम इमारत पाई जाती है हल्दी घाटी 1576 के पीछे अकवर का मुख्य उद्देश सिक्या तो हल्दी घाटी राना परताप को अपने अधीन लाना था मुगल समराथ अकवर के दर्वान में परसिद चित्रकार था तो 10 वंद सेड़सा ने असरफी रुपिया दाम नमक नई सिक्के चलाए वे जिन धातों से बने होते थे वे सोना चांदी और तामबा के बने होते थे अकवर के सासनकाल में पुनरगठित के अंद्रिक प्रसासन तंत्र के अंतरगत सैनिक भाग का परमुख था तो सैनिक भाग का परमुख मीर बक्सी था मीर बक्सी सैनिक भाग का परमुख था किसने अकवर की कबर खोद कर उसकी हडियों को जला दिया तो राजा राम ने अक अकवर की गब्र कुद कर उस घट्यों को जला दिया अकवर का सबसे अंतिम विजधे अभियान था तो असीर गर्विजय ज्री ऑकवर का सबसे अंतिम विजधे अम्लिज भियं था अकवर के नव में से एक विश्विय आ reins AP मारे गए तो विर्वल उसकी मृतकी हो जाती है we went in daily mati últimaude कि विर्वल को कविराज की उपादी दिया था जांकिर की निर्देश पर किस ने अबुल्फजल के त्या कर दे ती तो अबुल्फजल की हत्या भीरसिंग बंदिलाने किया था मेभार से युद्ध दता चित्ताउर कि संदी किसके News आशनकाल के मत्मूT अपलगदी है तो जहांगीर के लिखा तो अबूल फजल ने अकवर नमा लिखा एत्माद उद्दवला का मकवारा अगरा में किस नहीं बनवाय था तो एत्माद उद्दवला का मकवारा अगरा में नूर जहाने बनवाय था राजपूतनों के राजियों में किस एक ने अकबर की संपुरुता स्विकार नहीं की तो मेवार ने अकबर की संपुरुता कभी स्विकार नहीं की किस मद्यकालिन भारती सासक ने पट्टा एवं काबुलियत की प्रथा प्रालम की तो पट्टा एवन काबुलियत की प्रथा सेरसा ने गया मुगल समराच और अरंग जेव कौन साबाद्धियंत्र बजाते थे तो मुगल समराच औरंग जेव बीना बजाते थे जहुनिर को दफनाय गया था तो जहुनिर को काँ दफनाय गया था प्रसिद जैन आचारी कौन थे जिनको अकबर ने बहुत सम्मानित क्या था तो हरी विज़ै सूरी लंदन में British East India Company के गठन के समय भारत का कौन बादसा था तो, लंदन में British East India Company के समय भारत का बादसा अकबर था साजाओं के काल में कौन यूरोपिय यात्री भारत है तो पीटर मुंडी साजाओं के साशनकाल में भारत है अकवर ने दीन ए इलाही कम प्रारम किया तो 1582 में दीन ए इलाही प्रारम किया दिल्ली का पुराना किला किसके द्वारा बनाया गया दिल्ली का पुराना किला सिर्षा के द्वारा बनाया गया लाइक शेर और सब्सक्राइब माई चैनल इस तरह के वीडियो में लेकर करके आते रहता हूं डिवाईज कर सकते हैं तो मैंने दिर्ली सल्तनद की कोषियन मुगल कलिन कोषियन और फिजिक्स केमस्ट्री बहलो जी सभी कोषियन मेरे यूट्यूब चैनल पर लब्द आप वहाँ पर मेरे चैनल को विजिट करें और प्रेलिस्ट में जाकर करके आप सारा वीडियो देख स थैंक्स वर वाचिंग अगान शब्सक्राइब मैं चैनल